मंगलवार के दिन इटली में अटॉर्नी जनरल के इन्वेस्टिगेटर्स ने एक चार्जशीट फाइल की हुई है, जिसमें ये आरोप लगाया गया है कि वीवीआईपी हेलीकॉप्टर्स के डील में, जो कि अगुस्टा वेस्टलैंड कंपनी ने भारतीय वायुसेना को बेचे थे, उसमें कुछ लोगों को पेमेंट्स या bribes दिए गए हैं, जिसमें हमारे भूतपूर्व वायुसेना प्रमुख एयर चीफ मार्शल शशि त्यागी का नाम भी है। हमारे साथ दूरदर्शन पे air chief marshal Shashi Tyagi खुद आए हुए हैं। Thank you for joining us. इन आरोपों के बारे में आपका क्या कहना है?
ये आरोप तो बेबुनियाद है। ये आरोप ऐसा है कि अजय, ये मुकदमा तो इटली में चल रहा है और इटली में जो मुकदमा चल रहा है वो इस बात पे चल रहा है कि कुछ पैसे इस डील में से निकाले गए और दिए गए हैं किसको? जो इटली में मुकदमा है वो तो कह रहे हैं कि इटालियन किसी पॉलिटिकल पार्टी को दिए गए, कोई पॉलिटिकल स्कैंडल है वहाँ पे इटली में, लेकिन इसी के नाम से निकाले गए हैं, इस इस डील के नाम से। उसका भारतवर्ष में क्या है उसमें, लेकिन ये भी कहा गया है कि दिए किसको गए हैं पैसे, तो उसमें मेरे कुछ रिश्तेदारों के नाम है और मेरा नाम है जी, मेरे तीन कजन्स के नाम है और मेरा भी नाम।
आपके तीन कज़न के नाम।
उनका कहना यह है कि तीन कजन्स को पैसा दिया गया है और कितना पैसा दिया गया ये नहीं बताया गया है, और उन्होंने उनके थ्रू मेरे तक पैसा पहुंचाया गया। और क्यों पहुंचाया गया पहला, क्यों देंगे पैसा मेरे को?
हाँ, ये ये बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। आ, किस वजह से, किस मोटिवेशन या इंसेंटिव के लिए आपको पैसे दिए गए हैं?
जी जी, उनका, मैं तो खबरों के हिसाब से कहता हूँ, उनका ये कहना है कि मुझे पैसा दिया गया क्योंकि अगुस्ता वेस्टलैंड जिसको ये कॉन्ट्रैक्ट मिला है, ये शायद इस कंपटीशन में भाग नहीं ले सकते थे, ये टेंडर में वो नहीं आ सकते थे शुरू में, क्योंकि रिक्वायरमेंट्स ऐसी थी कि उनके पास ऐसा कोई जहाज नहीं था जो उसको रिक्वायरमेंट्स को पूर्ति कर पाता उसकी।
शुरू में ये एलिजिबल नहीं।
तो सवाल ये उठा कि वो उनका ऐसा कहना है कि रिक्वायरमेंट्स बदली करेंगे मेरे द्वारा या एयर हेडक्वार्टर द्वारा, और जिस जिसके लिए मुझे पैसा दिया गया कि इसको रिक्वायरमेंट्स इसलिए बदली किया गया जिससे अब अगुस्ता क्वालिफाई कर गया इस इस रेस के लिए, इस कंपटीशन के लिए, इस टेंडर के लिए। और और
असलियत में शुरू से ज़रा आप बताइए, साल बाय साल ये कॉन्ट्रैक्ट जो है कैसे पूरा हुआ,
जी, इसकी कहानी शुरू होती है 2000, सन 2000 से।
जबकि आप कहाँ पे थे? आप आप एयर हेडक्वार्टर में नहीं थे।
जी, मैं तो पता नहीं कहाँ था, लेकिन मतलब मेरा कोई लेना देना नहीं था।
एयर हेडक्वार्टर में नहीं थे आप।
नहीं, मैं हाँ 2000 के अंत में एयर हेडक्वार्टर से गया था, मैं एसीएस ऑपरेशन था, पर मैं इलाहाबाद चला गया था सर। ये कब शुरू हुआ है मुझे पूरा इसका याद नहीं है, लेकिन ये कहानी 2000 में शुरू हुई थी। 2000 में इन भारतीय वायुसेना के पास जो वीआईपी हेलीकॉप्टर थे वो मी एट जहाज थे रशिया के बने हुए।
पुराने हो रहे थे, उनकी एक लाइफ होती है। हमें मालूम था इनकी लाइफ ख़त्म होने वाली है, ये भी मालूम था कि सालों लगते हैं जहाज़ खरीदने में। तो 2000 में प्रतिक्रिया शुरू की गई भारतीय वायुसेना द्वारा कि एक जहाज वीवीआईपी एयरक्राफ्ट लिया जाए जो मी एट जहाज को रिप्लेस कर देगा, उसकी जगह ले लिया जाएगा। उसके कुछ रिक्वायरमेंट, जब हम जहाज खरीदते हैं तो बताते हैं हमें किस तरह का जहाज होना चाहिए, तो वीआईपी के लिए कौन सा जहाज खरीदा जाए, किस प्रकार का जहाज खरीदा जाए। हम ये नहीं कहते ये वाला जहाज खरीदिए, जैसे कार खरीदें तो हम नहीं कहते मारुति खरीदिए, हम कहते हैं कार है उसके चार पहिए होने चाहिए, इतनी स्पीड होनी चाहिए, उसमें इतने लोग बैठ सकते हैं, स्पेसिफिकेशन रिक्वायरमेंट्स कह दीजिएगा उसको आ, समझने के तौर पे। तो रिक्वायरमेंट्स इंडियन एयरफोर्स ने 2000 में बनाए और उसमें जो महत्वपूर्ण रिक्वायरमेंट जिस पे सारा ये चर्चा चल रही है, ये चर्चा है कि वो 18,000 फुट पे ये जहाज लोगों को VVIPS को ले जाए, वहां पे ऑपरेट कर पाए। ये एयरफोर्स ने 2000 में, ये 18,000 फुट में अगर आपको याद हो सन 2000 में जॉर्ज फर्नांडिस रक्षा मंत्री थे और वो अक्सर सियाचिन जाया करते थे, तो उनको सियाचिन हम चेतक जहाज में ले जाते थे।
18,000 फुट क्यों?
वो डेंजरस था क्योंकि चेतक जहाज में एक ही इंजन होता है और वीआईपी ड्यूटीज के लिए ज़रूरी है, हमारी रिक्वायरमेंट है कि दो इंजन होने चाहिए सेफ्टी के लिए।
दो इंजन होने चाहिए ताकि
तो क्योंकि उस प्रकार का हमारे पास जहाज नहीं था, मी एट था लेकिन वो उस हाइट पर नहीं जा सकता था, तो उसका रिप्लेसमेंट तो हम ढूंढ ही रहे थे। तो सवाल ये था कि 18,000 फुट सियाचिन जा पाए वीआईपी, जैसे जॉर्ज फर्नांडिस जाते हैं आगे भी, क्योंकि ये तो 25 साल रहेगा हमारे पास। कोई अगर prime minister, prime president, vice president जाना चाहे तो ये हमारे पास ये सहूलियत होनी चाहिए। तो जब हमने 18,000 फुट पे तलाश की कौन सा जहाज है, तो देखिए आप जानते हैं 18,000 फुट पे किसको ज़रूरत पड़ती है हेलीकॉप्टर ले जाने की, बहुत कम मुल्क है, तो बनाते ही नहीं है लोग इस प्रकार के जहाज, बहुत कम बनते हैं ऐसे। तो एक हेलीकॉप्टर था जो फ्रांस का बना हुआ था, जो 18,000 फुट पे जा सकता था, उस वजन को लेके, वो एसपीजी को लेके, वीआईपी को लेके। जब ये चर्चा हुई कि एक ही जहाज है पूरे दुनिया में, तो देखिए सरकार भी हिचकिचाती है क्योंकि वो मुंह मांगा दाम मांग सकता है, जो जो जिसके पास एक ही सिंगल वेंडर होता है, एक ही वेंडर हो गया तो, तो घबराहट होती है।
सिंगल वेंडर में सरकार जानी नहीं चाहती। ये 2003 में हो रहा है,
ये 2000 और 2003 के बीच में कहीं हो रहा है जी। जब एक ही जहाज था तो उसके साथ एक और प्रॉब्लम, लेकिन फिर भी खरीदा जा सकता, तो क्या हुआ, एक ही है। जब आपकी रिक्वायरमेंट 18,000 की है तो 18,000 की है। लेकिन उसके साथ एक और प्रॉब्लम हो गई कि एसपीजी ने कहा कि इसकी जो ये अंदर जो कैबिन होता है जहां लोग बैठते हैं, खड़े होते हैं, उसकी हाइट इतनी कम थी कि झुक के रहना पड़ता था। और उन्होंने कहा हमारे तो सिपाही लंबे लंबे, लंबे चौड़े हैं और वो बंदूक लेके खड़े होते हैं, तो ये हमको ये कैबिन की हाइट सूट नहीं करती है, इसमें हम प्रोटेक्ट नहीं कर पाएंगे, सुरक्षा नहीं दे पाए, हमें तो ऊंचा कैबिन चाहिए।
तो उनको ऊंचा कैबिन चाहिए था।
तो या तो 18,000 फुट ले लीजिए या ऊंचा कैबिन ले लीजिए, दोनों नहीं कर सकते तो वो वाला तो 18,000 फुट वाला का कैबिन नहीं बदल सकता था।
मेरे विचार में उस वक्त प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस में श्री ब्रजेश मिश्रा पीएस हुआ करते थे प्राइम मिनिस्टर के, उन्होंने एक चिट्ठी लिखी और लिखा कि भाई ये अट्ठारह हज़ार छोड़ दो, फिर जब एक ही जहाज है और इतने में वैसे भी हमको सूट भी नहीं कर रहा, एसपीजी को सूट नहीं कर रहा, तो अब क्या कर सकते हैं, जहाज दूसरा तो मिलेगा नहीं, तो ऐसा करते हैं अपनी रिक्वायरमेंट बदलते हैं। उन्होंने दो महत्वपूर्ण बातें कही, एक तो रिक्वायरमेंट बदलो, उनका छोड़ दो फिर सियाचिन को, नहीं पहुंच सकते तो नहीं पहुंच सकते, सिर्फ जोजिला पास को क्रॉस करने लायक हाइट ले लो, तो पंद्रह हजार फैसला हुआ।
तो आप बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट ये बना रहे हैं कि आपने रिक्वायरमेंट्स तब्दील नहीं किए, बदली नहीं किए, ये बहुत ऊंचे स्तर से प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस से प्राइम मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ब्रजेश मिश्रा ने स्वयं बदली की है या स्वयं उन्होंने बोर्ड।
जी नहीं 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 जी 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 बिल्कुल बिल्कुल जी हाँ जी हाँ। ये 2003 में ये ये बात, ये चिट्ठीबाजी हुई है, पत्र लिखे गए। उन्होंने दो चीज़ें और कही, एक तो 18 की जगह इसको कम कर दिया जाए, जिससे उन्होंने कहा विशेष तौर पर ज़्यादा कंपटीशन बढ़िया है, एक आदमी ना रहे बेचने वाला, कई लोग होने चाहिए और हम बेस्ट को चुन सकते हैं। दूसरी बात उन्होंने कही कि एसपीजी का विशेष महत्वपूर्ण रोल है इसमें। अगर कोई जहाज इंडियन एयरफोर्स खरीदे, भारतीय वायुसेना खरीदे, तो उसका एसपीजी से कोई लेना देना नहीं है, वो तो हम डिसाइड करेंगे। लेकिन क्योंकि ये वीआईपी का मामला था, उन्होंने कहा कि एसपीजी को आपने कंसल्ट नहीं किया, इसलिए कैबिन हाइट का झगड़ा चालू हो गया। अब आप जगह जगह पे एसपीजी से पूछ के करिएगा काम।
तो अभी रिक्वायरमेंट्स जो हैं ना सिर्फ वायु भारतीय वायुसेना के ज़रिए लेकिन एसपीजी के ज़रिए और प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस के ज़रिए, क्योंकि ये वीवीआईपी हेलीकॉप्टर था तो ये सब शामिल थे ये रिक्वायरमेंट्स तब्दील करने में।
जी बिल्कुल बिल्कुल जी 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 ये मैं प्रोफेशनली आपको बताना चाहता हूं भाई, मेरी जितनी समझ है, मेरे समझ के हिसाब से तो ये सही सही डिसीजन था, ये निर्णय बिल्कुल सही था।
जो कर रहे थे सही कर रहे थे।
इसमें ये कहना कि बदली किया गया किसी कंपनी को फेवर करने के लिए गलत होगा।
और ये हो रहा था 2003 में, जबकि आप वायुसेना प्रमुख बने भी नहीं थे,
जी 2003 में जी मैं तो नज़दीक में भी नहीं था तब, बहुत दूर था जी नहीं मैं था।
आप बने थे 2005 में।
और मैं एक चीज़ और भी बता दूं, अगर मैं होता भी तो मेरा कोई रोल नहीं था। जो वायुसेना प्रमुख जब थे 2003 में, उनका कोई रोल नहीं था इसमें, क्योंकि क्या होता है, इंडियन एयरफोर्स रिक्वायरमेंट नहीं बदल सकती। ये इल्जाम ही गलत है कि साहब वो वायु वायुसेना चीफ शशि त्यागी ने बदल दिया होगा। हम बदल ही नहीं सकते हैं, क्योंकि बदलने के लिए हम रिकमेंड तो कर सकते हैं, लेकिन फाइनल अथॉरिटी जो है वो रक्षा मंत्रालय की होती है।
जी। और आप एक और महत्वपूर्ण पॉइंट बना रहे हैं, वो ये है कि ये यूपीए सरकार ही नहीं, ये एनडीए सरकार के समय ये रिक्वायरमेंट्स तब्दील हुए, बदली हुए, डाइल्यूट हुए, और इस वजह से ये प्राइम मिनिस्टर्स जो भी आए थे, उनके ऑफिसेज में जो भी काम कर रहे थे, ये सब शामिल थे इसके अंदर। ये सिर्फ एक कांग्रेस डिसीजन नहीं है।
जी मैं राजनीति में तो पढ़ूंगा नहीं, मैं तो एक बताना चाहता हूं कि 2003 में ये निर्णय बदला गया हाइट का।
और उस निर्णय से मैं, हालांकि मेरा कोई लेना देना नहीं था उस निर्णय से, लेकिन मैं उसको रेस्पेक्ट करता हूं कि वो प्रोफेशनल रीजंस की वजह से, कारणों की वजह से लिया गया था। और कोई सी भी सरकार हो, ये कंटिन्यूटी थी, एक टीम वर्क है।
जब 2004 में एनडीए सरकार इलेक्शन हार चुका था और यूपीए सरकार बनी थी, उस टाइम पे ये डिसीजन तब्दील नहीं हुआ, जैसे चल रहा था वैसे चलता रहा।
जी जी जी, तो बिल्कुल वैसे ही चलता रहा। लेकिन मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि आरोप यह है कि मैंने बदला रिक्वायरमेंट, तो मैंने ये तो बता दिया कि मैंने तो बदला ही नहीं था, वो तो 2003 में बदले गए थे। मैं एक और बात कहना चाहता हूं, पहली जनवरी 2005 से मैं चीफ बना हूं और 31 मार्च 2007 को मैं रिटायर हुआ हूं। इस दौरान में भारतीय वायुसेना ने कोई रिकमेंडेशन किसी रद्दोबदल की नहीं दी। हमने टेक्निकल एडवाइस तो दी, जैसे एसपीजी चाहती थी कि आर्मर की प्लेट लगाई जाए जिससे गोली ना लगे कैबिन में, तो हमने ये टेक्निकल एडवाइस दी कि इससे वजन बहुत बढ़िया इसको मत लगाइए।
जी जी, वो मेरा अगला सवाल, आपके तीन कज़न्स जो हैं, तीन भाई, चचेरे भाई या जो भी रिश्ता लगता है आपके साथ, तीनों का नाम त्यागी आपके जैसे है।
जी जी। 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 जी।
ये आरोप लगाया जा रहा है कि इन्होंने आपके प्रॉक्सी बनते हुए इन्होंने पैसे एक्सेप्ट किए आपके लिए।
जी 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 जी
क्या आपके इनके साथ रिश्ते वो थे जो जो आ, मतलब आ, कुछ नज़दीक रिश्ते थे?
जी मैं दो चीज़ें बताना चाहूँगा आपको। एक तो मैंने बता दिया कि भाई किसी काम के लिए दी जाता है, दिया पैसा, तो मेरा तो कोई लेना देना था ही नहीं इससे जी, क्योंकि बदलाव तो सरकार ने किए थे, इसमें भारतीय वायुसेना का कोई लेना देना नहीं था। ये जरूर बात है कि आरएफपी या टेंडर जो है वो मेरे समय में इशू हुआ था, लेकिन ये तो रक्षा मंत्री अप्रूव करते हैं रिक्वायरमेंट्स, तो बदलाव अगर होता है तो वो भी रक्षा मंत्री इंप्रूव करते हैं, अप्रूव करते हैं। और ये मैंने आपको बता दिया कि बदलाव किस कारणों से लिया गया था, तो इसमें भारतीय वायुसेना का ही कोई रोल नहीं था, मेरा तो रोल हो ही नहीं सकता।
जी जी, ये पॉइंट आप बना चुके हैं।
ये रह गई अब बात मेरे कजन्स, कजन्स तो है, इसमें कोई शक नहीं, महज इत्तेफाक है ये, मतलब ये किसी को पता थोड़ी था कि छः साल बाद मेरे रिटायर होने के सिलसिला उठेगा। ये इत्तेफाक की बात है कि सन निन्यानवे में कुछ पारिवारिक कारणों की वजह से हमारी बोलचाल बंद हो गई थी इन तीन इन इन इसी परिवार से जी जिनका नाम है, जी हाँ जी हाँ जी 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 जी।
इन्हीं तीन कज़न से जिनके ऊपर आरोप लगाया जा रहा है कि आपके लिए इन्होंने पैसे लिए,
तो मेरे चीफ रहते के दौरान में आ, मेरे संबंधी थे,
आपका कोई लेना देना नहीं था इनके साथ।
मतलब संबंधी नहीं थे जी, बातचीत नहीं थी हमारे यहाँ। मतलब उस वक्त तो चीफ तो नहीं था मैं, उससे थोड़ी से पहले जैसे हमारे बच्चों की शादी हुई तो वो नहीं आए, उनके बच्चों उनके यहाँ जो शादी हुआ हम हमें बुलाए नहीं, हमने बल्कि नेक भी भेजा था वो वापस कर दिया। वो वो, वो पारिवारिक बातें मैं नहीं करना चाहता, लेकिन इस इंटरव्यू के लिए काफ़ी है कि उन्नीस नाइनटीन नाइन्टी नाइन निन्यानवे के बाद दो हज़ार छः तक, तकरीबन दो हज़ार छः के अंत तक आ, हमारे बोलचाल भी नहीं थी
जी। बोलचाल ही नहीं थे, तो ये असंभव है कि ये आपके लिए पैसे लेने के लिए।
जी, पर जी नहीं नहीं, उसके बाद बोलचाल हुई है तो तो मैं चीफ तो आगे चार पाँच महीने और रहा हूँ जब बोलचाल शुरू हुई है, लेकिन तब तक ये आरएफपी वगैरह तो जा चुकी थी। तो मतलब मेरी समझ में नहीं आता कि इनका क्या रोल होगा इसमें।
तो आप ये पॉइंट बना रहे हैं कि चीफ बन आपके चीफ बनने से पहले ये रिक्वायरमेंट्स तब्दील होने की बात शुरू हो गई थी, तकरीबन सील भी हो गई थी।
जी बदली हुई है जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी
नंबर दो के बहुत ऊंचे स्तर से, प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस के स्तर से और स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के लेवल से ये रिक्वायरमेंट्स डिक्टेट किए जा रहे थे, और जो कॉन्ट्रैक्ट था वो आपके जाने के कई साल बाद फैसला हुआ।
बिल्कुल बिल्कुल जी जी। तीन साल बाद हुआ जी एक एक चीफ तो मेरे बाद फली मेजर साहब रिटायर हो गए, उसके बाद दूसरे, उसके बाद कोई चीफ आए, अब कोई वो कोई भी आए, वो मतलब सब ये तो नाम है, लेकिन सिस्टम है, सिस्टम चला आ रहा था।
एयर चीफ मार्शल नाइक जब थे जी,
वो एक टेंडर खोले गए, उसका टेक्निकल इवेल्युएशन हुआ, उसमें फ्लाइट के ट्रायल्स करते हैं वो, वो हुए, वो कमर्शियल जो क्या हुआ वो मुझे पता नहीं है डिटेल्स, क्योंकि मैं तो जा चुका था, लेकिन एक सिस्टम है वो फॉलो होता है, उसके बिना नहीं कोई खरीदारी हो सकती।
जी। भारतीय जनता पार्टी जो आरोप लगा रहा है आज कि कांग्रेस सरकार जो है, यूपीए सरकार ने कोई एक्शन नहीं लिया इसके ऊपर, इसके बारे में आपका क्या है?
जी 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 दो दो चीज़ें बताई जानी हैं, बहुत सारे सवाल उठा रहे जाने इस जहाज़ की दाम पर कि ओबामा साहब ने बोला कि ये तो बहुत महंगा है, हम नहीं खरीदेंगे अमेरिका के लिए, और देखो हिंदुस्तान खरीद रहा। पहली बात तो ये मैं ये बता देना चाहता हूँ कि मुझे तो पता नहीं कि दाम पे खरीदेंगे, तो अभी पड़ा है कोई चार हज़ार करोड़ की सारी डील है। तब तो टेंडर खुला ही नहीं था जब मैं सर्विस में था, तो मुझे मालूम नहीं किस दाम पे खरीदा गया। लेकिन मैं इतना जानना चाहता हूँ कि देखिए ये जॉर्ज बुश साहब जो प्रेसिडेंट थे वो इस जहाज़ में उड़ते थे, और ये बड़ा एक बहस चली अमेरिका में कि अमेरिकन प्रेसिडेंट ब्रिटिश जहाज में बैठ के जाएगा, अमेरिका के जहाज क्या खराब है?
जी।
तो देखिए ओबामा साहब ने क्या बोला, क्यों बोला, नहीं ये चुना हुआ था, बिल्कुल चुना था, जॉर्ज बुश तो इसमें उड़ा करते थे, लेकिन ओबामा साहब ने और, और नहीं खरीदे, इनको रिजेक्ट कर दिया, तो उनका ओबामा ने भी मना कर दिया भारत क्यों खरीद रहा है, लेकिन उनके कारण कुछ और थे।
तो अमेरिका ने भी ये जहाज चुना हुआ है, हालांकि ये ब्रिटिश। जी।
मैं तो पहली बात बता, जहां दाम का सवाल है, एक चीज याद रखिएगा, एक प्रोसेस है, एक कितना दाम होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, उसके लिए एक प्रोसेस, कितना बजटिंग होना चाहिए, ये अप्रूवल होता है, और जगह पे सीसीएस जाके अप्रूव करता है हाईएस्ट। इसमें मुझे नहीं लगता कि भाई प्रोसीजर में कोई गड़बड़ है, अब जरूरत है।
तो ये बीजेपी के जो आरोप हैं आज के, आपका क्या कहना है?
देखिए अब आरोप प्रत्यारोप, ये मैं राजनीतिक बात आपसे नहीं करना चाहता, क्योंकि जी मैं राजनीतिक नहीं हूँ, मैं I am not a political animal. कौन आरोप लगाता है, किस लिए लगाता है, क्यों लगाता है, कब लगाता है, ये मुझसे इस, मैं तो आपको ये बात बता सकता हूँ एज अ प्रोफेशनल कि एयर हेडक्वार्टर्स का रोल क्या था, सरकार का रोल क्या था उस वक्त, तो चाहे वो किसी की सरकार रही हो, किसकी पार्टी की सरकार थी, इसमें मुझे कोई मतलब रुचि नहीं है। मैं तो इतना जानता हूं सरकार का क्या रीजनिंग था। और मैं ये भी कह सकता हूं कि सरकार की जो रीजनिंग थी वो मेरे मा, मानने में तो सही थी।
तो आपका कहना ये है कि क्योंकि वायुसेना का इसमें कम रोल था, आपके चीफ के टेन्योर के दौरान कोई इसमें कोई खास डिसीजन नहीं लिया गया, आ, तो अगर पैसे दिए गए हों या लिए गए हों तो आपको ना पता है किसने लिए गए हों और आप श्योर हैं कि वायुसेना का कोई नहीं हो सकता है।
नहीं, कोई कोई बदलाव नहीं किया गया। तो किस लिए दिए गए? नहीं, कोई नहीं होगा। और मैं देखिए ऐसा है कि रक्षा मंत्री ने एक इंक्वायरी ऑर्डर की है, अच्छा है, अच्छा है भाई, किसने लिया?
ये इंक्वायरी में आप आपसे किसी ने अभी तक कांटेक्ट नहीं किया
जी अभी नहीं हुआ, अब तो आज ही इंक्वायरी हुई है, वो कर लेंगे कांटेक्ट। और मैं तो खुशी से चाहता हूं कि इंक्वायरी हो, जैसे बात सा, साफ हो जानी चाहिए। इसमें क्या है, देखिए क्या हुआ है मुझे पूरी बात का तो पता नहीं लग सकता, लेकिन मैं तो ये बात प्रोफेशनली बता सकता हूं कि इसमें भाई भारतीय वायुसेना का कोई कोई ऐसा रोल नहीं है।
और आपका निजी कोई रोल।
नहीं, निजी रोल तो मैं तो भारतीय वायुसेना का अध्यक्ष था, जब मैं कहता हूं उनका रोल नहीं है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी तो मेरी थी, बिल्कुल कोई रोल नहीं।
तो एयर चीफ मार्शल त्यागी Doordarshan को बताते हुए कि उनका खुद कोई रोल नहीं था, वो खंडन इस बात का करते हैं कि उन्होंने कोई पैसे नहीं लिए हैं। उनका कहना ये है कि बीजेपी सरकार यानी कि एनडीए सरकार के ज़माने में ही ये रिक्वायरमेंट्स जो हैं इस हेलीकॉप्टर के डाइल्यूट करने की कार्रवाई शुरू हो गई थी। वो कहते हैं कि वो खुद बिल्कुल अग्री करते हैं ये नए रिक्वायरमेंट्स के साथ और वो कहते हैं कि उनके दो चीफ बाद ये फैसला हुआ कि कौन सा जहाज़ लिया जाएगा और कॉन्ट्रैक्ट उस टाइम पे साइन किया गया है। एयर चीफ मार्शल त्यागी साहब, Doordarshan से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।